Hello Friends, आएए आज Excel के अंदर सीखें, Pivot Table के अंदर calculated field इंसर्ट करना Pivot Table के अंदर तो इसका मतलब मुझे एक पहले एक Pivot Table त्यार करनी होगी आए छोटी सी एक Pivot Table त्यार करती हैं, जो हम अपनी पिछली वीडियो में सीख भी चुकी है डेटा के अंदर किसी भी सेल पर क्लिक कीजिए इंसर्ट और इंसर्ट के अंदर पीविट टेबल मैं एक्जिस्टिंग वर्क्शुट पर ही जाती हूँ और मुझे कोई लोकेशन बतानी होगी यसी आप टेबल H14 पर मना दीजिए मेरे पास पीविट टेबल फेलड लिस्ट ऐपन है मैं यहाँ पर अजेंट वाइस अजेंट को रो में ड्रैक करके ड्रॉप करती हूँ और यूनिक्स को वेल्लेस में ड्रॉप करती हूँ मेरी एक पीविट टेबल त्यार होगी आईए इसको क्रोज कर देते हैं वન 25 से ज्यादा है तो मुझे क्या करना होगा, इस टेबल के अंदर क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद, मेरे पास पर पहर टेबल औपशन के अंदर, औपशन और औपशन के अंदर, फिल्ड आ ईटम और क्लिक कीजिए, और हमारे पास option है calculated field calculated field करते ही मेरे पास insert calculated field dialogue box open है मैं bonus declare करना चाहती हूँ तो मैं यह यह name दे देती हूँ bonus bonus और bonus का formula या कोई criteria क्या है किस basis मेरे मैं bonus declare करना चाहती हूँ यहाँ if का formula लगेगा तो मैं if function यूज़ करती हूँ if function और मैं बोनस डेक्लेयर करना चाहती है यूनिट्स की बेसिस पर जिनों नहीं टोटल 125 से यूनिट्स सेल की हैं यह यूनिट्स जिनकी 125 से ज्यादा हैं तो 125 तो उनको बोनस दिया जाए 5000 रुपिस 5000 अधरवाइस नो बोनस जीरो तो मैं ब्रैकेट क्लोज करती हूं और ओके कर देती ह ओके करते ही देखिए सम ओफ बोनस किन इंप्लाइस को बोनस देना है और किन का नहीं देना तो मेरे टेबल के साथ ही एक next कोलम त्यार हो गया सम ओफ बोनस और इस तरह हम पीवेड़ टेबल के अंदर insert calculated field और item त्यार कर सकते हैं Friends, इस वीडियो की description में इस file का link available है, आप आजाकर file को download कर सकते हैं और practice कर सकते हैं, Thank you, Thank you my friends.